तो दोस्तों आज है फर्स्ट अगस्त 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चलिए के करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पावर सेक्टर का दिग्गज company Tata power company limited के ऊपर, जिसके ऊपर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे ही मेरा राय एकदम सेम है। तो दोस्तों कल यानी थर्टी फर्स्ट को मैं टाटा पावर के ऊपर एक इंडिविजुअल वीडियो पोस्ट किया था, याद करके देखिए, बहुत लोग देखा भी होगा, बहुत लोग नहीं भी देखा होगा। और उस वीडियो में मैं क्लियर कट मेंशन किया था क्योंकि कल बेसिकली कंपनी एक न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया और जिस वजह से आज की डेट पे शेयर के अंदर उसका इंपैक्ट देखने ही वाला था। और शेयर सीधा सीधा बहुत महीनों बाद दो सौ चौवालीस रुपये पैंतालीस पैसे पे क्लोजिंग दिया, लगभग 3.27% तेज़ी के साथ। तो दोस्तों अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि आपके पास किस रेट में टाटा पावर का शेयर है और आज की रेट में आप कितना परसेंट प्रॉफिट में है। मैं अपना बता देता हूँ, मैं 2020 में एक बार खरीदा था नब्बे रुपये के अराउंड, मतलब नाइन्टी रुपीज़ समथिंग, और उसके बाद मैं 2021 में मैं खरीदा था डेढ़ सौ रुपये के अराउंड। तो इसके बीचों बीच कोई पकड़ लीजिए आप कि एवरेज मेरे पास है, ठीक है। तो बेसिकली जो टाटा पावर के अंदर तेज़ी देखने को अब देखिए वैसे तो देखा जाए आज पूरा पावर सेक्टर में ही तेज़ी था, मतलब 80% पावर सेक्टर की स्टॉक्स चाहे ख़राब हो चाहे अच्छा हो तेज़ी देखने को मिला। और ख़ास करके टाटा पावर में जो तेज़ी था इस न्यूज़ की वजह से, ये देखिए कल का अपडेट था, खास करके बाजार क्लोज हो जाने के बाद, तो जिस वजह से इसका इंपैक्ट हमें आज देखने को मिला। ये देखिए Tata power launch E Z charge card for EV owners. तो बेसिकली एक न्यू प्रोडक्ट कंपनी पे लॉन्च किया था जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो ओनर्स है उनको यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, और जिस वजह से देखिए आज के डेट में तेज़ी देखने को मिला। अब आपके दिमाग में ये भी क्वेश्चन जरूर आया होगा कि चलो ठीक है टाटा पावर का तो बात समझ आ गया, बट दूसरे जो पावर सेक्टर की कंपनी चाहे एनटीपीसी की बात करें, IEX की बात करें, इसके अंदर तेज़ी कैसे देखने को मिला? तो इसके अंदर जो तेज़ी देखने को मिला इसका भी एहसास मैं आपको बहुत पहले लगभग सैटरडे के दिन, मैं मुझे अच्छे से याद है आपको मैं बोल दिया था, याद करके देखिए सैटरडे के दिन एनटीपीसी एक बहुत बड़ा पावर सेक्टर की कंपनी है, इसका क्वार्टर वन का रिजल्ट आउट हुआ था और क्वार्टर वन के रिजल्ट हमने देखा आउटस्टैंडिंग था। और ख़ास करके आपको तो मालूम ही होगा कि इस बार गर्मी के मौसम में कितना ज़्यादा गर्मी था, ठीक है, और जिस वजह से पावर सेक्टर में डिमांड बहुत ज़्यादा था, पावर सेक्टर में डिमांड बहुत ज़्यादा मतलब उसको सप्लाई भी करना पड़ा, और जिस वजह से यहाँ पे पूरा पूरा फ़ायदा मिला। चाहे टाटा पावर की बात करें, मतलब बेसिकली जो पावर सप्लाई करने वाला कंपनी यानी पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, जैसे कि टाटा पावर हो गया, अदानी पावर हो गया, एनटीपीसी हो गया, पावर ग्रिड हो गया, जिस वजह से हमने देखा आज अदानी पावर के अंदर भी तेज़ी था, एनटीपीसी के अंदर भी तेज़ी था, टाटा पावर के अंदर भी तेज़ी था और IEX के अंदर भी तेज़ी था। यहाँ पे देखिए जो एसएमसी ग्लोबल सिक्योरिटीज़ की तरफ से भी सेम टू सेम चीज़ मेंशन किया कि इस बार एनटीपीसी का जो अलग अलग सेगमेंट वाइज, चाहे कैपेक्स की बात करें, रेवेन्यू की बात करें, नेट प्रॉफिट की बात करें, डिमांड की बात करें, सप्लाई की बात, सारे चीज़ में दोस्तों बहुत ही शानदार हमें ग्रोथ देखने को मिला। और जिस वजह से आगे जो सारी कंपनीज का रिजल्ट आउट होगा, खास करके टाटा पावर जैसे बड़े कंपनी का इस बार अच्छा रिजल्ट आने का चांस है। तो आपके दिमाग में आया कब रिजल्ट आउट होगा, तो नाइन्थ ऑफ अगस्त, ठीक है, अब ज़्यादा टाइम नहीं है अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे, नाइन्थ ऑफ अगस्त के दिन कंपनी का रिजल्ट आउट होगा। और सबको मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना। 9 अगस्त के दिन जैसे ही कंपनी के द्वारा अपडेट आ जाएगा क्वार्टर वन का, तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। अब सवाल ये आ रहा है IEX के अंदर क्या करें, टाटा, टाटा पर तो चलो छोड़िए, वो तो हमने बहुत बार डिस्कस कर चुका है। IEX के अंदर क्या करें, तो देखिए IEX के ऊपर अभी मैं बोलूँगा इमीडिएटली कोई डिसीजन लेना मत लेना जल्दबाजी में, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो कुछ टाइम पहले, लगभग एक महीने पहले जो स्टेटमेंट दिया, उसके थ्रू यहाँ पे IEX की जो बैलेंस शीट है या बोल सकते हो IEX का जो ग्रोथ है उसमें डायरेक्टली इम्पैक्ट जरूर आएगा अगर वो एक बार लागू हो गया तो। तो जिस वजह से मैं आपको बोलूँगा ये जो कुछ एक्सटर्नल इश्यूज़ के सॉरी कुछ एक्सटर्नल रीज़न की वजह से शेयर्स में तेज़ी देखने को मिला, जंप देखने को मिला, इसका फ़ायदा उठाइए। I think यहाँ पे आपको अगर आप लॉस में हो तो वो लॉस अगर आप मैनेज कर सकते हो तो लॉस बुकिंग करके निकल जाना चाहिए, अदरवाइज़ आप अगर प्रॉफिट में हो तो डेफिनेटली मैं आपको बोलूँगा सेल करके निकल जाइए। बाकी टाटा पावर के लिए भी मैं बोलूँगा कि शेयर देखिए लास्ट एक महीने पे काफ़ी हद तक चल चुका है, खास करके पाँच दिन पे देखिए शेयर दस परसेंट के रिटर्न दिया। तो टाटा पावर जैसे कंपनी दस परसेंट, पाँच दिन पे दस परसेंट के रिटर्न मतलब बहुत बड़ी बात है, बड़े कंपनी है। तो I think अभी आपको थोड़ा वेट कर जाना चाहिए। अगर आपने अभी तक इन्वेस्ट नहीं किया तो पहले रिजल्ट चेक कर लीजिए नाइन्थ अगस्त के दिन, उसके बाद I think आपको इसके साथ जाना चाहिए। तो होपफुली आपको अच्छे से समझ आ गया कि ये दोनों शेयर में आपको क्या करना चाहिए। अभी हम बात करेंगे आज की डेट पे बहुत सारे केमिकल स्टॉक्स के अंदर भी काफ़ी अच्छा तेज़ी था, खास करके DEEPAK nitrite में भी तेज़ी था, आरती इंडस्ट्री में भी तेज़ी था, अतुल लिमिटेड में भी तेज़ी था, Navin Fluorine में भी तेज़ी था। तो हम बात करेंगे एक शेयर को पकड़ के, तो Navin Fluorine की जो तेज़ी हमें देखने को मिला वो तो हमें साफ सुथरा मालूम पड़ गया कल, यानी थर्टी फर्स्ट के दिन कंपनी का क्वार्टर वन का रिजल्ट आउट हुआ था। हाँ, बहुत सारे सेगमेंट पे ड्रॉप भी हुआ था, बहुत सारे सेगमेंट पे अच्छा परफॉर्म भी किया, बट अल्टीमेटली दोस्तों आज जो तेज़ी देखने को मिला उसके पीछे एक्चुअल रीज़न है फ्राइडे। फ्राइडे क्या हुआ था, बाजार क्लोज हो जाने के बाद उसके ऊपर मैं अपडेट भी संडे के दिन दिया था, याद करके देखिए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्लियर कट डिक्लेयर कर दिया कि अभी तक केमिकल स्टॉक्स या केमिकल सॉरी केमिकल सेक्टर के ऊपर कोई भी पीएलआई स्कीम, जो कि गवर्नमेंट का स्कीम है ना, पीएलआई स्कीम घोषित नहीं किया था, जो कि दूसरे सेक्टर्स में था पीएलआई स्कीम, चाहे डिफेंस की बात करें, फुटवेयर सेक्टर की बात करें, टेक्सटाइल सेक्टर की बात करें या कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर की बात करें, हर एक सेक्टर में हमने देखा था गवर्नमेंट का पीएलआई स्कीम था, कुछ ना कुछ था, बट केमिकल सेक्टर में नहीं था। और गवर्नमेंट ने इस बार क्लियर कट मेंशन कर दिया, क्योंकि चाइना का हमने देखा जो केमिकल मार्केट भी फिर से ग्रोथ देखने को मिला, तो एक टफ कंपटीशन मिल रहा है इंडियन जो केमिकल कंपनीज को, तो उसको फिर से ग्रोथ इन्हांस करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत ही जल्द पीएलआई स्कीम लॉन्च करेगा केमिकल सेक्टर्स के लिए, और जिसमें पूरा पूरा जो एकदम मेड इन मतलब मेड इन इंडिया कंपनीज है, चाहे DEEPAK nitrite की बात करें, Navin Fluorine की, ये सारे मेड इन इंडिया कंपनी, तो ये सारी कंपनी को बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेगा, राइट। तो देखिए अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो मैं आपको बोलूँगा Navin Fluorine अच्छी कंपनी है, बट कहीं ना कहीं देखिए शेयर अपना ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है। देखिए इसका हाई कहाँ पे है, चार हज़ार नौ सौ पचास, जो कुछ टाइम पहले टच किया था, आज की डेट में शेयर देखें ऑलमोस्ट छियालीस सौ के आसपास पहुँच चुका है, ठीक है। तो इसके अलावा ऐसे और भी कंपनीज है, जैसे कि मैं आप शुरू में बहुत सारा नाम बोल दिया, DEEPAK nitrite हो गया, आरती इंडस्ट्री को आप देखिए, ये दो शेयर टॉप कंपनी है जो कि अपने ऑल टाइम हाई से काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में मिल जाएगा। Navin Fluorine तो बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंटेड प्राइस में मिल जाए, तो आई थिंक इस टाइप की कंपनी को भी आपको एकदम देखना चाहिए। बाकी बात करें अतुल लिमिटेड अच्छी कंपनी है, ठीक है, और भी बहुत सारी कंपनीज है, थोड़ा थोड़ा करके आप रिसर्च करके जहाँ पे आपको अच्छा लगे इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो, ठीक है। तो होपफुली आपको समझ आ गया कि क्यों आज केमिकल सेक्टर में भी तेज़ी देखने को मिला। अब हम बात करेंगे लास्ट एंड आखिरी शेयर हमारे लिस्ट में affle India. बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। तो affle India के अंदर भी आज बम्पर तेज़ी देखने को मिला सिक्स परसेंट के ऊपर। अब देखिए कंपनी है तो अच्छी कंपनी, ये तो मानना पड़ेगा, क्योंकि कंपनी हमने देखा कि लॉकडाउन के पहले लिस्ट हुआ था बाजार में 19 में, तो देखिए लॉकडाउन के समय भी कोई खास गिरावट देखने को नहीं मिला था। इवन उसके बाद 2021 तक तो शेयर ने बहुत अच्छा रिटर्न दिया, दो बहुत ही अच्छा। आप समझ सकते हो कि 19 से लेकर 21, ठीक है, मतलब दो से ढाई साल के भीतर भीतर साढ़े सात सौ परसेंट को रिटर्न दिया था। उसके बाद देखिए बहुत सारे एक्सटर्नल इश्यूज़ की वजह से हमने देखा शेयर में कभी गिरावट तो कभी कंसोलिडेशन, ये सारी चीज़ देखने को मिला। अब देख जैसे जैसे जो एक्सटर्नल इश्यूज़ खत्म होता जा रहा है वैसे वैसे हमें शेयर्स के अंदर भी ग्रोथ देखने को मिला और कंपनी भी अच्छी कंपनी है, मिड कैप सेगमेंट का अच्छी कंपनी है। अब बात यह कि बहुत ही जल्द कंपनी अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। कब प्रेजेंट करेगा ये देखिए फिफ्थ अगस्त 2023, तो मतलब इसी ट्रेडिंग वीक पे आपको देखने को मिल जाएगा। आप हो, आज हो गया आपका फर्स्ट अगस्त, मतलब तीन दिन छोड़ के कंपनी अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। और इस बार दोस्तों एनालिस्ट का मानना है कि affle India का भी रिजल्ट अच्छा होने का चांस है। तो क्या affle India के अंदर आपको इन्वेस्ट करना चाहिए इमीडिएटली? तो देखिए सबसे पहली बात affle India देखिए मिड कैप कंपनी है, ये आपको दिमाग में होना चाहिए। दूसरी बात कुछ नेगेटिव फैक्टर्स भी है, पॉजिटिव फैक्टर्स तो हमने बात कर लिया, अच्छी कंपनी है, बट कुछ नेगेटिव फैक्टर्स भी है, जैसे कि इसका वैल्यूएशन थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, but at the same time positive factor ये भी है कि इस पर्टिकुलर फील्ड में आपको बहुत ही गिने चुने लिस्टेड कंपनी मिलेगा, तो जिस वजह से कंपनी इसका पूरा फायदा उठा रहा है। तो आई थिंक अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो उतना ही इन्वेस्ट करना। कल अगर शेयर प्राइस जैसे कि हमने देखा लास्ट टाइम जब अपना पीक टच किया था तेरह सौ पचपन, ये देखिए कब 2022 की सितंबर के महीने पे, ठीक। उसके बाद देखिए शेयर जब ड्रॉप हुआ था कहाँ तक पहुंचा, सीधा 900 के नीचे ब्रेक करके। तो ये जो ड्रॉप, ये जो गिरावट, इसको अगर आप मैनेज कर सकते हो, क्योंकि फ्यूचर में या नियर फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, इसको अगर आप मैनेज कर सकते हो तो डेफिनेटली मैं आपको बोलूँगा आप इसके साथ जा सकते हो। कंपनी अच्छी कंपनी नो डाउट, ठीक है, बट लॉन्ग टर्म की पॉइंट ऑफ व्यू से इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी दोस्तों इस वीडियो के अभी वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।